आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि ट्रू हॉर्न्स के बारे में दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा सही होगा। हॉर्न्स की जब बात करते हैं तो ये हमें किसी भी एनिमल के हेड रीजन में, उसके फोरहेड पे पॉइंटेड परमानेंट प्रोजेक्शंस के फॉर्म में मिलेंगे। और इसका अगर स्ट्रक्चर देखें तो अंदर से इसकी जो कोर होती है वो लाइव बोन की बनी हुई होती है, यानी कि लाइव टिश्यू होता है वो जो बॉडी का हिस्सा है, और इसके बाहर एक शीथ से हॉर्न्स कवर्ड होती हैं जो कि केराटिन और इसके जैसे ही सिमिलर प्रोटीन्स का बना होगा। केराटिन वही प्रोटीन है जिससे नेल्स, क्लॉज, बीक ये सब एनिमल्स में बने होंगे। अब हॉर्न्स की जब बात करें तो ये हमें मेनली कैटल में मिल जाते हैं, फिर गोट्स में और एंटीलोप में भी इस तरह के हॉर्न्स हमें मिलेंगे। लेकिन इससे सिमिलर कई स्ट्रक्चर्स हैं जो ट्रू हॉर्न्स नहीं होंगे, क्योंकि ट्रू हॉर्न्स के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक है, ये पॉइंटेड प्रोजेक्शंस होती हैं जो परमानेंटली हमें मिलेंगी। बर्थ के तुरंत बाद इनकी ग्रोथ शुरू हो जाती है और ये शेड नहीं होती। इसके अलावा इनकी जो कोर है वो लाइव बोन की बनी हुई होती है और शीथ केराटिन की होती है। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, पहला लिखा हुआ है कि बोन्स हॉलो होंगी, ये बात करेक्ट हो जाएगी एक तरीके से, क्योंकि इनकी कोर तो बोन की बनी हुई होती है, लेकिन जो शीथ इन्हें सराउंड कर रही है केराटिन की वो अंदर से हॉलो होती है, यानी बोन की कोर और ऊपर से केराटिन की शीथ के बीच में जगह खाली होती है, तो हॉलो हम बोन्स को कह सकते हैं। फिर कह रहा है कि अराइज फ्रॉम फ्रंटल बोन्स। अब एनिमल का जो स्कल होता है उसमें फेशियल बोन्स में ही फ्रंटल बोन्स नाम की बोन्स को हम इंक्लूड करते हैं, और जनरली देखा जाता है कि इन्हीं फ्रंटल बोन्स की मॉडिफिकेशन या एक्सटेंशन से ये जो कोर होती है हमारी हॉर्न्स की, ये बनी हुई होगी, तो ये भी सही बात हो जाएगी। और लिखा हुआ है नेवर शेड, तो ये भी सही है क्योंकि हमने देखा कि ट्रू हॉर्न्स परमानेंट होती है, इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन डी हम सही आंसर मार्क कर सकते हैं। हालांकि कुछ फॉल्स हॉर्न्स भी हमें कुछ एनिमल्स में देखने को मिलती है। अगर इसका एग्जाम्पल लें हम तो जिराफ को अगर देखते हैं तो उसके हेड पे भी हमें कुछ बोनी बम्प्स मिलेंगे, लेकिन ये फर से कवर्ड होते हैं और ये ट्रू हॉर्न्स नहीं है, ऑसिकोन्स होते हैं, केराटिन की कवरिंग इनके ऊपर नहीं होती। इसके बाद डियर में भी हम एंटलर्स नाम के स्ट्रक्चर देखते हैं जो इसी तरह से सींग की तरह, हॉर्न्स की तरह हमें नजर आते हैं, लेकिन ये भी ट्रू हॉर्न्स नहीं है क्योंकि एंटलर्स को टाइम टू टाइम ये डियर शेड कर देते हैं और हर साल नए एंटलर्स उगकर आते हैं, ट्रू हॉर्न्स की तरह ये परमानेंट नहीं होते। उसी तरह से राइनोसेरस को अगर हम देख लें तो राइनोसेरस के पास भी कुछ हॉर्न जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, लेकिन ये प्योरली केराटिन के बने हुए होंगे, इनमें बोन की कोर नहीं होती है प्रॉपर, इसीलिए ये भी हमारे ट्रू हॉर्न्स नहीं होंगे। तो मैमल्स के अलग अलग ग्रुप्स में हमें हॉर्न से सिमिलर स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे, लेकिन या तो उनकी कोर लाइव बोन की नहीं बनी हुई होती है, उनके पास केराटिन की शीथ नहीं होती, या फिर वो परमानेंट नहीं होते। इसी रीज़न से हम उन्हें ट्रू हॉर्न्स की कैटेगरी में नहीं डालते। तो ऑप्शन डी यहाँ पर हॉलो, फ्रंटल बोन से अराइज होने वाले और नेवर शेड करने वाले यानी परमानेंट, ये तीनों ही ट्रू हॉर्न्स के बारे में हमारे सही आंसर हो जाएंगे। यहाँ पर इमेज में भी हम देख सकते हैं कि एक एंटीलोप के ट्रू हॉर्न्स हमने दिखाए हुए हैं जो कभी शेड नहीं होते और इस तरह से केराटिन प्रोटीन की शीथ से ऊपर से वो कवर्ड है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।